नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 35 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में विदेश में काम करते हैं, आगे की ज़िंदगी के विषय में जानना चाहते हैं और बहुत इच्छा है इनको करोड़ों कमाने की। तो इनका इच्छा है कि मैं करोड़ों कमाऊं और मुझे व्यापार करके बहुत बड़े मुकाम तक पहुंचना है, मुझे बहुत बड़ा कार्य करना है। एक हाईली डेडिकेटेड व्यक्ति हैं, हाईली डेडिकेशन के साथ किसी भी प्रकार के कार्य को करते हैं और किसी प्रकार के व्यापार का स्टार्टअप भी इन्होंने ले लिया है। तो क्या इनके हथेली पर करोड़पति बनने की अवस्था है? क्या ये करोड़ों के मालिक बनेंगे? क्या इसके चांसेस हैं? तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही विषय पर हम चलेंगे और एक एक करके चीज़ों को समझाने का भी प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले चीज़, आपकी पॉजिटिव अवस्थाओं को देखेंगे, जिसकी एवज में ये चर्चा तो हम ज़रूर करेंगे कि क्या करोड़पति आप बन सकते हैं, और हम देखेंगे कि ये व्यर्थ का आपका डेडिकेशन है या ये फलित रूप लेगा आपकी ज़िंदगी पर। तो ऐसे प्रश्न बहुत से लोगों के होंगे जो ज़िंदगी पर बहुत बड़ा कार्य करना चाहते हैं, स्पेशली बहुत अमीर बनना चाहते हैं, करोड़पति बनना चाहते हैं। तो उन सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से कुछ ऐसे योगों के विषय में हम चर्चा करेंगे जो आपके हाथ पर होगा और आप करोड़पति बनोगे। तो मुझे एक चीज़ तो दिखा इनके हाथ पर, एक से ज़्यादा ही चीज़ दिखा। सबसे पहले करोड़पति बनने के लिए एक उत्तम भाग्य रेखा होनी चाहिए, एक उत्तम जीवन रेखा होनी चाहिए और एक उत्तम सूर्य रेखा होनी चाहिए और अच्छी हथेली की कंडीशंस प्लैनेट्स के रिगार्डिंग होनी चाहिए। तो सबसे पहले चीज़ मुझे कुछ तो दिखा, मुझे एक सूर्य पर्वत पर फिशनुमा आकृति दिखी, मुझे एक सूर्य पर्वत पर फिशनुमा आकृति दिखी जो व्यक्ति को बहुत पैसा देता है, बहुत पैसा देता है। और भी कुछ अवस्थाओं को हम देखते हैं, तभी तो ये हाईली डेडिकेटेड हुए हैं। देखो दो चीज़ें होती है, बहुत बहुत सिंपल सा चीज़ है और बहुत ही कंसेप्ट की बात है कि अगर आपको मन में आया कि मुझे करोड़पति बनना है तो उसमें दो चीज़ें हो सकती है। पहले तो आपको बहुत नुकसान लग सकता है, दूसरा आप बहुत गेन कर सकते हैं, क्योंकि इन्वेस्टमेंट से ही तो आप नुकसान में जाते हैं और गेन करते हैं। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है जो व्यक्ति को समझ लेना चाहिए।
कि अगर उनके जहन में कुछ करोड़पति, अरबपति बनने की स्थितियाँ आ रही हैं, कि वो बनना चाहते हैं, वो कुछ करना चाहते हैं, तो उनकी हथेली पर सूर्य पर्वत को तो जरूर देखिए, क्योंकि वहीं पर चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। क्या ये व्यर्थ का सोच है या फिर इसमें कुछ अस्पष्टता भी है। देखो, मैं अभी तो आपको प्रॉमिस नहीं करूंगा, लेकिन ये साइन जिस तरीके से डेवलप कर रहा है, ये डेफिनेटली जातक को बहुत पैसा देता है। और आज आजकल के समय में बहुत ही आराम से आप करोड़पति बन सकते हैं, बहुत ही आराम से। तो एक ज़बरदस्त था फिश साइन। उसके बाद एक फिश साइन के साथ ही सूर्य रेखा बड़ी अच्छी आगे चली। तो मैंने एक वीडियो में बताया था, एक करोड़पति का हाथ देखा था। मैं अरबपति की बात नहीं कर रहा हूं, करोड़पति की बात कर रहा हूं। ये जो फिश साइन है ना, उसके हथेली पर भी अवस्थित था और ऐसे सूर्य रेखा के साथ था। मतलब जातक ने प्रयास किया और करोड़ों की संपत्ति बनाई। किस आयु तक? पैंतालीस साल, छियालीस साल की आयु तक, पैंतालीस साल से पचास साल के बीच। देखिए क्या होता है ना कि आपकी जितनी सैलरी रहती है, कुछ समय के बाद वो सैलरी भी करोड़ों में तब्दील हो जाती है। आपने करोड़ों कमा लिया होता है, करोड़ों की चल अचल संपत्ति हो जाती है। लेकिन ये बहुत बड़ा ख्वाब लेके हमारे पास आए, बहुत बड़ी संपत्ति के मालिक बनना चाहते हैं। तो एक फिश साइन तो आपको पूरा इतना बड़ा संपत्ति का मालिक बनाएगा नहीं, ये स्पष्ट है। लेकिन मैं करोड़पति के लिए तो आपको ज़रूर आश्वस्त कर सकता हूँ। और एक आगे एक सूर्य रेखा भी बनी है और दूसरी एक बहुत ज़बरदस्ती भाग्य रेखा। देखिए शुरुआती दौर से तो बहुत अच्छी नहीं दिखी है, लेकिन आगे जाके भाग्य रेखा बड़ी अच्छी दिखी है और यहाँ से भी ठीक ठाक दिखी है, बहुत अच्छी। इसको तो हम नहीं मानेंगे, ठीक ही मानेंगे, बहुत ख़राब भी नहीं मानेंगे। और आगे एक जीवन रेखा बड़ी अच्छी है। जीवन रेखा पर कोई विशेष प्रगति के योग तो मुझे नहीं दिख रही, प्रोग्रेस लाइन तो कोई बहुत अच्छी मुझे नहीं दिख रही, स्मूथ जिंदगी है। कुछ आयु के बाद आप जरूर करोड़पति बन जाएंगे, लेकिन कुछ आयु के बाद। यहां पर से इनको जो जानना था ना, वो ये जानना था कि क्या मेरी जिंदगी सर्टन बदल सकती है। ये इनके क्वेश्चन थे। मैं उस क्वेश्चन को अभी ठीक से समझा रहा हूं। करोड़पति बनना तो आपकी एक अच्छी नौकरी, इनका एक अच्छा नौकरी, अच्छी सैलरी है, वो तो आप उससे जरूर बन जाओगे, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है, जमा करते करते क्यों नहीं बनोगे। लेकिन एक होता है ना कि एक्सीडेंटली करोड़पति बन जाता है, मतलब वो एक्सपेक्ट नहीं किया होता अपनी ज़िंदगी से और उसने कुछ कार्य शुरू किया, उसमें बहुत गजब का मुनाफा हो गया और वो बहुत अमीर बन गया। तो इसको कहते हैं स्पेशल हाइक आपकी ज़िंदगी पर। तो देखिए मेरा जहाँ तक मानना है ये फिश बन रहा है, लेकिन अभी ये बन रहा है, बहुत पावरफुल नहीं है, मैं झूठ तो बोलूँगा नहीं आपसे। अभी फिश ये बन रहा है फॉर्मेशन स्टेज में, अगर ये बन जाता है तो एक हाइक तो दर्शाता है, लेकिन इसके साथ साथ बहुत ही अच्छी भाग्य रेखा भी हथेली पर होनी चाहिए और बहुत ही अच्छी बुद्ध रेखा भी हथेली पर होनी चाहिए, जो कि मुझे थोड़ा सा मिसिंग तो दिख रहा है, जहां पर से मैं एक अच्छा उम्मीद जता सकता हूं आपको लेके और आगे के ज़िंदगी के लिए मैं एक आश्वासन आपको दे सकता हूं, प्रॉमिस कर सकता हूं कि बहुत अच्छी है, लेकिन एकदम से हाइक नहीं मिलेगा, आपको प्रयास करना पड़ेगा। जो ग्राउंड रियलिटी है ना, उस पर जरूर आइए आप।
क्योंकि लोग जो है ना ग्राउंड रियलिटी को छोड़ देते हैं, लोग बेसिक की बातों को छोड़ देते हैं, लोग बेस को कहीं ना कहीं छोड़ देते हैं। तो आइए ग्राउंड पर आइए, ग्राउंड रियलिटी की हम बात करते हैं। हम आप ज़मीनी तौर पे किसी भी बात को करते हैं वो ज़्यादा बढ़िया रहता है ना, वो ज़्यादा उचित रहता है। उस तरीके से बात करना ज़्यादा हमेशा ही उचित रहता है। तो जो ग्राउंड रियलिटी की बात है, तो बुद्ध रेखा डेवलपिंग स्टेज में है, कुछ एक बेहतरीन सा साइन डेवलपिंग स्टेज में है। जीवन रेखा पर कोई बहुत विशेष प्रगति का योग नहीं है। स्मूथ जीवन रेखा है जो पॉजिटिव ही दर्शाती है। तो ऐसे जातक करोड़पति के लिए तो आश्वासन दिया जा सकता है आयु के अंतराल पर, आयु चलते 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 पैंतालीस पचास के आसपास ही मान लो, लेकिन एकदम से हाइक कोई बहुत बेहतरीन हमें नहीं दिख रहा है। तो ये चीज़ तो हम आपसे कहेंगे, लेकिन आगे के लिए आश्वस्त रहिए। और जो इंडिकेशंस आपके हाथ पर बन रहा है, जो आपके प्रश्न थे उसको लेकर तो हम आपको एक बोलना चाहेंगे कि बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन हाँ आपके एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा मिलेगा। ये मैं कह रहा हूँ, इसलिए कह रहा हूँ ना, एक होता है इमेजिनरी ज़िंदगी, एक होता है रियल ज़िंदगी। आप जो इमेजिनरी ज़िंदगी में सपने देखते हैं, जैसे मुझे अंबानी बन जाना है, मुझे वो बन जाना है, मुझे ये कर लेना है, मैं इतना पैसा कमाना चाहता हूँ, मैं इतना अमीर बनना चाहता हूँ, वो हो गई आपकी इमेजिनरी ज़िंदगी। और जो रियलिटी की बात होती है ना, तो मैं एक बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल देता हूँ। आपकी सैलरी वर्तमान में एक लाख रुपए है, मान लो, मान लो, हो सकता है इससे ज़्यादा हो या कम हो। अगर ये सैलरी सर्टन किसी आयु में, मान लिया जाए अभी आपकी तीस वर्ष की आयु है और आपकी बत्तीसवें वर्ष में ये सैलरी अगर बढ़ के दस लाख हो जाती है ना, तो आपको लगेगा कि आप अंबानी ही बन गए, आप बहुत अमीर बन गए, क्योंकि आपकी सर्टन वो तरक्की हुई। तो मैं उस तरक्की की बात कर रहा हूं, उतने बड़े आदमी की बात नहीं कर रहा। फिर आपको लगेगा कि चलो मेरे तो लाइफ में बहुत तरक्की हो गई, मैं बहुत खुश हूँ। लेकिन अभी अगर आप इमेजिनरी ज़िंदगी से सोचेंगे ना, तो उसके पास आप बहुत बड़ी बड़ी महंगी महंगी गाड़ी देखते हैं, बहुत बड़े बड़े आलीशान मकान देखते हैं, तो आपको ऐसा लगता है कि मैं इससे बड़ा बनना चाहता हूँ। लेकिन जब हम ग्राउंड पे आते हैं, ग्राउंड पे बात करते हैं, आपके पर्स में दस रुपये है, अगर आपके पास सर्टन हज़ार रुपये आ जाते हैं तो आप अपने आप को आप अमीर ही समझते हैं। तो ये वाला ज़िंदगी तो आपका रहेगा, ये वाली हाइक मिलेगी। लेकिन आपके जो एक्सपेक्टेशंस के हिसाब से आपने मुझे प्रश्न पूछे हैं, इसके लिए तो हम आपको मना ही करेंगे। लेकिन ये वाली हाइक ज़रूर मिलेगी, अचानक आपकी ज़िंदगी बदलेगी, आपकी कमाई से दस गुना बढ़ जाएगा। आपने कोई व्यापार शुरू किया, उसमें इनको धन लाभ के इन्होंने कुछ मुझसे क्वेश्चन पूछा है तो वो ज़रूर होगा, धन लाभ होगा, पैसे कमाओगे, इस जीवन रेखा स्मूथ है। कुछ एक बुद्ध रेखा ये भी मान लो आप, कुछ टूटी टूटी भी है तो वैसी कोई नहीं है, बहुत पावरफुल भी नहीं है लेकिन अच्छी है। कुछ एक फिश साइन मान लो तो ये धन तो देता ही देता है। तो जितना एक्सपेक्टेशन से आप कमाई को शुरू करेंगे और जिस गति से आपकी कमाई शुरू हो गई वो आपके लिए काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री रहेगी, काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री, आपके वर्तमान इनकम से वो ज़्यादा ही रहेगा।
तो देखिए, हम तो लोगों की मानसिकता को समझते हैं ना, और कैसे समझाना है चीज़ों को वो भी हमें पता है। तो इसलिए हम आपको कह रहे हैं कि सपना देखना बहुत उचित है, लेकिन हमें सपना देखना चाहिए ग्राउंड पे आके। तो मैं बहुत खुश हूँ आपके हाथ को देख के, मैं बहुत प्रसन्न हूँ कि आपके हथेली पर ये वाली अवस्था तो है, मैं आपका कम से कम दिल तोड़ तो नहीं रहा। ये वाली आपके हाथ पर अवस्था ज़रूर है कि आप ज़िंदगी पर पैसे कमाओगे, वर्तमान समय से ज़्यादा अच्छे कंडीशन में रहोगे, बस। तो ये चीज़ आप इनके प्रश्न थे, मुझे इतना समझाना पड़ा क्योंकि क्या होता है ना, कभी-कभी जो आपकी इच्छाएं होती हैं अगर उसको कोई एकदम से कुचल देना तो आपको बड़ा ख़राब लगता है, लेकिन अगर उसको कोई समझा के बता देना तो आपको बड़ा बड़ा अच्छा लगता है कि चलो कम से कम ज़िंदगी पर तरक्की तो होगी। इसलिए ठीक है, सपने देखने बहुत उचित हैं। और मैं तो बोल रहा हूँ कि अनएक्सपेक्टेड फल तो उस समय भी रहा ना कि आपकी अभी बहुत कम की इनकम है, आपकी दस गुना ज़्यादा आपकी इनकम बढ़ जाए, तो वो भी तो अनएक्सपेक्टेड फल है, वो भी उसमें भी तो आप अपने आप को बहुत अमीर, बहुत इस्टेब्लिश्ड, एक से ज़्यादा मकान, गाड़ी, मकान सब खरीद सकते हो आप। चलिए जी, ये चीज़ आपने समझ लिया, ये इनकी पॉजिटिविटी थी और ये इनके प्रश्न थे। अभी आगे की ज़िंदगी बिजनेस को लेकर थे तो मैंने ये आश्वस्त कर दिया कि बिजनेस से धन लाभ है। एक आपकी बुद्ध रेखा अच्छी स्पष्ट आपके हथेली पर अवस्थित है, ये मनी ट्रायंगल के साथ है, तो ये पैसे ज़िंदगी पर देती है। और कुछ जो फिश बन रहा है ना, ये सामान्य तो नहीं है, ये ताकतवर हो ही रहा है और ये धन लाभ देगा भी। और इसी पीरियड में इन्होंने कुछ व्यापार को शुरू किया है, तो स्पष्ट ही है कि व्यापार में आपको फायदा होगा, तभी मैंने व्यापारिक दृष्टिकोण से फायदे को ही दर्शाया है, नुकसान को नहीं दर्शाया है। चलिए, जिस चीज़ को आपने समझ लिया, अभी कुछ नेगेटिव चीज़ों पर विचार करते हैं। बुद्ध फिंगर थोड़ा छोटा है तो डिसीजन मेकिंग में शुरुआती दौर में दिक्कतों को दर्शाता था। थोड़ी बृहस्पति में गड़बड़ थी, प्रारंभिक समय पारिवारिक समस्याओं को दर्शाती थी। इसके बाद कुछ एक हल्की फुल्की स्वास्थ्य की नॉर्मल है, ये तो बहुत स्ट्रांग रेखा भी नहीं है, इसके लिए गाइडिंग कोई विशेष साइड इफेक्ट जिंदगी पर आते भी नहीं है, तो इसको लेकर चिंतित ना रहे, ना चिंता करें आप। तो ये कुछ नॉर्मल नेगेटिविटी थी। बाकी काफ़ी भावुक व्यक्ति, काफ़ी इमोशनल होते हैं ऐसे लोग, तो इमोशंस में रह के किसी भी प्रकार का निर्णय ना ही ले तो उचित रहेगा। अब आगे हम विचार करते हैं आपके जीवन रेखा पर। इनके आगे की ज़िंदगी को लेकर मूल प्रश्न थे कि मेरी आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, मूलभूत रूप से उस विषय पर आप बता दीजिए। तो ये देखिए, ये आपकी जो है ना कुछ प्रगति का योग बचपन से थे, कुछ युवाकृति थी, तो बचपन में कुछ समस्याएं ज़िंदगी पर ज़रूर रही हैं, लेकिन इंडिपेंडेंट आप सोलह वर्ष की आयु से हो गए, लेकिन आपका काम शुरू हुआ होगा अठारह उन्नीस वर्ष की आयु से। एक दिक्कत थी उन्नीस में, बीस वर्ष में एक तरक्की थी, आगे भी जीवन रेखा काफ़ी स्मूथ थी। एक तरक्की आपके अट्ठाईसवें साल की आयु में थी, अट्ठाईसवें के बाद कंटिन्यू बेसिस पर तरक्की है, तो उसी समय शायद ये अपने विदेश गए थे। कंटिन्यू तरक्की है, फिर जीवन रेखा स्मूथ है और कुछ आगे भी जीवन रेखा स्मूथ ही चल रही है। एक तरक्की आपके ज़िंदगी पर ये है बयालीसवें वर्ष में, फिर आगे भी जीवन रेखा स्मूथ है, जीवन रेखा स्मूथ है, भाग्य रेखा भी ठीक दिख रही है हमें, जहाँ पर से ज़िंदगी के फल को दर्शा रही है। इसके बाद भी आपकी लाइफ लाइन का यही कार्य कर रही है, चिंता मत करना, इसको लेकर बिल्कुल भी चिंता आप मत करना। ये भाग्य रेखा के रूप में ही लाइफ रेखा कार्य कर रही है और इसको हम ज़्यादा जीवन रेखा के ही रूप से संबोधित करना चाहेंगे। यहाँ पर से हम इसको भाग्य रेखा लेंगे क्योंकि ये मोटी भी थी, इसके कोई विशेष फल ज़िंदगी पर आते भी नहीं है और आगे भी आपकी ये जीवन रेखा का ही कार्य कर रही है, तो चिंतित ना रहे आप।
और लाइफ को लेकर तो कभी चिंता करना ही नहीं चाहिए जातकों को। तो ये एक पॉजिटिव इंडिकेशंस के रूप में है कि एक मेजर चेंज होगा इस आयु के बाद, कहीं ना कहीं ये प्रोग्रेस लाइन का भी कार्य कर रही है, तो इसको हम मेजर चेंज के रूप में ही देखना चाहेंगे। और ये आपकी आयु है तकरीबन बावन वर्ष की, उसके बाद भी ज़िंदगी काफ़ी स्मूथ दिख रही है हमें। यहाँ पर से ये पॉजिटिव है और ये मिल ही गया है लगभग, अगर आप ठीक से देखेंगे तो ये मिल ही गया है, इसलिए मैं इतना आश्वासन आश्वासन आपको दे रहा हूँ। और आयु को लेके चिंता तो जातक को करना भी नहीं चाहिए। तो ये इनके प्रश्न थे और आगे की ज़िंदगी भी बड़ी अच्छी हमें दिखी, विशेष दिक्कत नहीं देखा। कुछ एक मंगल रेखा के रूप से भी चीज़ें अवस्थित है जहाँ पर से जातक की ज़िंदगी अच्छी रहती है, बड़ी एनर्जेटिक रहती है, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो काफ़ी अच्छी अवस्था लाइफ में अच्छे समझ अच्छे समाधान को दर्शाती हैं, अच्छी ज़िंदगी को दर्शाती हैं, लाइफ सेटिस्फाइड रहते, जातक सेटिस्फाइड रहते हैं अपने लाइफ से। अभी इनके तरीका हम एनालिसिस करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे, तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे सीखे समझे। स्क्वायर स्पा में मध्यम एज के बाद सफलता को पाते, प्लैनेट्स काफ़ी अच्छे कंडीशन में है, राज्यों कारक हथेली है, ज़िंदगी पर सफलताओं को दर्शाती हैं। और सबसे बेहतरीन बात, गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट करती है, गद्देदार है, सेवेंटी परसेंट राज्यों का फल है। अच्छी इनकम तो अभी भी आपकी होगी, अच्छी ज़िंदगी तो आप अभी भी बिता रहे होंगे, लाइफ से खुश तो आप अभी भी होंगे। एक ज़बरदस्त थंब, इच्छा शक्ति बहुत अच्छी है, युवा आकृति है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाती है। डिज़ायर्स के काफ़ी अच्छी अवस्था, जहाँ पर से ज़्यादा काफ़ी महत्वाकांक्षी है, बहुत चीज़ करना चाहते हैं और बहुत हद तक चीज़ों को करते भी है। ज़बरदस्त थंब है, ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है, इच्छा और तर्क शक्ति काफ़ी शानदार है, जातक काफ़ी अच्छी मानसिकता के हैं, काफ़ी समझदार मानसिकता के हैं और थंब बढ़िया ही है, अपने सम्मान की रक्षा बहुत ही आराम से कर पाएंगे, जल्दी घबराते नहीं हैं, जल्दी परेशान नहीं होते, ज़िंदगी पर बहुत कुछ करना चाहते हैं और बहुत कुछ कर भी लेते हैं। फिर देखिए समझदारी के लूप काफ़ी ज़्यादा अच्छी, जातक बहुत समझदार, फिंगर पर खई लाइन अवस्थित है, जातक बहुत तेज़ तर्राक है, ज़िंदगी को तेज़ी से जीना चाहते हैं, ये भी देख लो आप। और तेज़ भी हैं, अच्छे भी हैं, फिंगर के बीच में गैप है तो पैसे खर्च होते हैं ज़्यादा। अटेंड कर रही ईश्वर के प्रति असीम आस्था, सन सैटर्न के अटैचमेंट है। कोई ना कोई गुण आपके अंदर डेवलप्ड जरूर करेगा जिससे आप पैसे अर्न करो। सैटर्न फिंगर लंबी है, इसका मतलब होता है जातक मेहनती बड़े गजब के हैं, बड़े गजब की मेहनती आप हमें दिख रही है, मेहनत से ज़िंदगी पर आप आगे बढ़ना चाहते हैं। और ये टिंड करता है ना तो ईश्वर के प्रति आपकी असीम श्रद्धा रहती है। किसी एक व्यक्ति को या किसी एक जगह पर ये लोग स्ट्रिक्ट रहते हैं और अगर किसी को गुरु मान लिया या फिर किसी ईश्वर को मान लिया या किसी व्यक्ति को मान लिया तो ऐसे लोग उसका पूर्णता पूर्णता इज्जत करते हैं लाइफ टाइम। एक धार्मिक आस्था एक अच्छी आस्था है। और आपकी सूर्य फिंगर काफ़ी ज़्यादा लंबी है, इसके एवज़ में काफ़ी ज़्यादा मेहनती ये दिखा रही है। जातक काफ़ी मेहनती है, साथ साथ हिम्मती है। सैटर्न फिंगर मेहनती दर्शाती है जातकों को। बुध फिंगर टिंड कर रही है, बिजनेस तो करोगे आगे, और बिजनेस से धन लाभ के भी आसार बन रहे हैं, डेवलप कर रहे हैं, जहाँ पर से जातक बिजनेस से धन लाभ भी करते हैं। और काफ़ी अच्छी क्रिएटिविटी है, काफ़ी स्ट्रेंथ है, जातक काफ़ी स्ट्रेंथ बड़े होते हैं, जल्दी हारते नहीं हैं, जल्दी परेशान नहीं होते, ज़िंदगी को काफ़ी स्ट्रेंथ से करना पसंद करते हैं, लाइफ में कुछ बड़ा कार्य करते ही करते हैं।
तो बड़ा ही तो है। इंडिया से विदेश चले गए, विदेश में जाके धन कमा रहे हैं, वहाँ कुछ अपना व्यापार भी स्टैब्लिश कर रहे हैं, और आज जो आपकी इनकम है इससे दस गुना ज़्यादा आपकी बढ़ भी जाएगी जो आसार दिख रहा है। तो ये बड़ा ही तो है। जातक को और क्या चाहिए, क्या चाहिए? बचपन में इतने तकलीफ था, फिर भी आपने लाइफ में सर्वाइवल किया, आपने अपनी ज़िंदगी को झेला, आपने अपने सारे कष्टों को झेला, आपने अपने सारे कष्टों को झेल के आगे बढ़ा। ये क्या है? ये अचीवमेंट ही तो है। दूसरा क्या है ये? दूसरा मेरी समझ से ये कुछ भी नहीं है, अचीवमेंट है। तो ये सारे अचीवमेंट आपकी मुझे अतिरिक्त दिखा रही है, ये स्पष्ट है, एकदम स्पष्ट है। इसको लेकर बिल्कुल भी चिंतित आप ना रहे। तो ये फिंगर के विषय में कुछ महत्वपूर्ण सी बातें थी। अभी हम इनके हथेली पर इनके प्लैनेट्स के विषय में विचार करेंगे। तो ये इनके बृहस्पति यहाँ पर से दबाव है, जिंदगी पर परेशानियों को दर्शाती है, जिंदगी पर प्रारंभिक समय स्ट्रगल्स को दर्शाता है। कुछ एक स्क्वायर है जो कहीं ना कहीं आपके बत्तीस वर्ष के बाद की अच्छी ज़िंदगी को दर्शा रहा है। और ये कुछ लाइन्स है जो परोपकारी नेचर जातक काफ़ी परोपकारी है। यहाँ पर से उभार लिए हुए कंडीशन में तीस वर्षों के बाद की बृहस्पति अच्छी है और बृहस्पति का अच्छा होना दार्शनिक सोच को दर्शाता है, समझदारी को दर्शाता है। काफ़ी समझदार व्यक्ति है, काफ़ी समझदारी से अपनी ज़िंदगी को जीना चाहते हैं और काफ़ी दार्शनिक है, काफ़ी ब्रॉड माइंडेड है, काफ़ी ज़्यादा। और बृहस्पति शुरुआती दौर में प्रॉब्लम से तो कुछ धोखे मिलते हैं, दोस्तों से, मित्रों से, ये धोखे मिलने के पूर्णतः आसार को दर्शाती हैं। तो पैसे लेन देन की स्थिति में ना ऐसे जातकों को समस्याएं होती हैं। तो मेरे समझ से पैसे लेन देन तो इनको ज़्यादा नहीं करना चाहिए। इससे क्या होता है ना कि अचानक आपकी धन हानि के योग बन जाते हैं और आपके वो पैसे वापस नहीं आते। तो धन लेन देन का ना ही करे तो उचित रहेगा। बाद बाकी चीज़ें नॉर्मल है। बाकी यहाँ से दबाव व्यक्ति मेहनती है। भाग्य रेखा का काफ़ी अच्छा, काफ़ी अच्छा इंपैक्ट। मुझे ये थोड़ा फिश जैसा लग रहा है और लेकिन ये अभी फलित अवस्था में नहीं है तो इसको हम नहीं चर्चा करेंगे, थोड़ा धूमिल है। बाकी आगे भाग्य रेखा अच्छी है और यहाँ पर से भी सीधी अवस्था में जो विदेशी दर से धन लाभ, आगे धन लाभ, इनकम्स लाइफ में तरक्की को दर्शा रही थी। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, बहुत ज़बरदस्त मानसिकता है, बहुत ज़बरदस्त सीखने की चाहत है आप में किसी भी चीज़ को, वो तो हमें स्पष्ट दिख रहा है। फिर यहाँ पर से देखो एक लाइन्स है, ये भी सूर्य रेखा के ब्रांचेस है, जातक को बहुत समझदार बनाते हैं। ये भी एक सूर्य रेखा है, इसी के साथ एक फिश बन रहा है। कम मेहनत में ज़्यादा फल, करोड़ों कमाने के आसार और आगे भी आपकी एक ज़बरदस्त सूर्य रेखा। तो ये अवस्थाएं तो बढ़िया है जिसके एवज में हम इतना कॉन्फिडेंस से बोल भी पा रहे हैं, अदरवाइज बोलते भी नहीं। तो इसके एवज में फ़ायदा तो होता है, इसके एवज में जातक को बेनिफिट तो होता है, इसमें तो कोई संदेह नहीं है। और संदेह रखना भी मत, संदेह रख के कोई कार्य होता भी नहीं है। और फिर देखिए बुद्ध पे कई लाइन से इंसान बहुत समझदार है, बहुत समझदार, एक्सट्रीम समझदार, स्ट्रांग, तेज है, तेज़ी बहुत अच्छी है, सन अच्छा है, सरकारी क्षेत्र से धन लाभ, सन मरकरी अच्छी है, बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, ज़िंदगी पर आगे बढ़ने का हमेशा ही प्रयत्न करते हैं और अपने प्रयत्नों को आप एक अच्छा आयाम देके ज़िंदगी पर सफल भी बनते हैं। तो अच्छी सन मरकरी ज़िंदगी पर अच्छी अवस्था, ज़िंदगी पर तरक्कियों को ये दर्शा रही है। ये तो मिलना है, ये तो मुझे स्पष्ट ही दिख रहा है आपके हथेली से। ये मिलने के पूर्णतः आसार भी बने हैं, ये बहुत बहुत खुशी की बात है।
अच्छी हृदय रेखा है, बचपन में कुछ दबाव था, कुछ दबाव ज़िंदगी पर रहा होगा, आगे भी हृदय ये दबाव था, ये वाला। आगे भी हृदय रेखा अच्छी बनी, इमोशनल है, भावुक व्यक्ति हैं और लोगों के लिए कुछ करना चाहते हैं, कुछ ट्रायंगल से नेगेटिविटी को दूर कर रही है। हृदय रेखा काफ़ी अच्छी है, सैटर्न तक गई है, पैसे पैसे जहन में चलते हैं और ज़बरदस्त मस्तिष्क रेखा। कुछ दबाव था, मानसिक दबाव से गुजर रहे हैं तकरीबन चौंतीस वर्ष तक। उसके बाद हृदय रेखा में दो ब्रांचेस है जो कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी पर सफलताओं को दर्शाती है। मस्तिष्क रेखा में बहुत दिमाग तेज होता है, बैसिंग डिस्टेंस बहुत अच्छा है, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है, इसमें कहीं कोई संदेह वाली बात नहीं है। दोनों मंगल बहुत ज़बरदस्त गजब के एनर्जेटिक है, पराक्रमी है, इसलिए अपनी ज़िंदगी को पराक्रम से जीना चाहते हैं, पराक्रम से करना चाहते हैं, लाइफ में कुछ बहुत बड़ा कार्य करना चाहते हैं और कार्य करने के पूर्णतः आसार बने हुए हैं। आयु दीर्घायु है, हिम्मती है, जमीन जायदाद घर मकान जरूर बनाते एक से ज़्यादा। फिर देखिए ज़बरदस्त चंद्रमा, विदेशी दर से धन लाभ, और ये लाइंस तो आपको विदेशी यात्राएं करा ही देती है। चंद्रमा अच्छा है, पैसे की फ्लो बनी रहेगी। लोगों से जुड़ा हुआ कार्य कर लो, पानी से जुड़ा हुआ कार्य कर लो, कपड़ों से जुड़ा हुआ कार्य कर लो, बुटीक से जुड़ा हुआ कार्य कर लो, बेनिफिट होगा, क्योंकि आपका शुक्र भी बहुत प्रबल है और लग्जरी के प्रॉपर सुख मिलने के आसार हैं। नॉर्मल स्ट्रेस है, बाकी शुक्र एकदम बोल्ड जबरदस्त है। यहाँ पर से मनी मैनेजमेंट के लाइन से तो व्यक्ति पैसे कमाते हैं। प्रारंभिक स्ट्रेस रहा है नो डाउट, बाकी शुक्र बढ़िया है, जिंदगी बड़ी मक्खन बीतती है। जबरदस्त मंगल कुछ नॉर्मल टेंशन के योग व्यक्ति थोड़ा चिंता करेंगे। बाद बाकी ओवर पराक्रमी है, जीवन रेखा भी अच्छे दीर्घायु सेंस में बातें बताई जा रही हैं, अस्पष्ट तो नहीं लेकिन हाँ दीर्घायु ही है, आयु को लेकर वैसे टिप्पणी नहीं होती। भाग्य रेखा भी फलित अवस्था में है, छत्तीस के बाद भी भाग्य रेखा अच्छी है, कुछ एक फिशनुमा लग रहा है लेकिन पूर्णतः क्लियर नहीं, आगे भी भाग्य रेखा बन रही है, जितनी ज़्यादा स्ट्रेंथ बनेगी उतने अच्छे फल आएंगे। एक मरकरी लाइन है, मनी ट्रायंगल बना रही है, पैसे को योग को दर्शाती है, पैसा तो देता है। एक ज़बरदस्त सूर्य रेखा है, कुछ मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग आपके अड़तीस वर्ष के बाद डेवलप्ड है, वो तो होना है। टूटी टूटी बुद्ध रेखा थी, थोड़ी परेशानी को दर्शाती है स्वास्थ्य की, लेकिन इतनी भी क्लियर नहीं थी, बहुत हो जाए, लेकिन फिर भी थोड़ा केयर करना स्वास्थ्य का। तो ये था इनके तरह का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा whatsapp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।